नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर लें jeet sadhna को, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें जय बजरंगबली। दोस्तों, बजरंग बली के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है। दोस्तों, पवन पुत्र हनुमान हर समस्या से अपने भक्तों को बचाते हैं। ज्योतिष के अनुसार मंगलवार के दिन इनकी पूजा करने से इंसान के सभी भौतिक कष्ट दूर होते हैं। हर रोज जाने अनजाने इंसान कुछ ऐसे काम कर देता है जिसका अशुभ प्रभाव उसकी जिंदगी पर पड़ता है। ज्योतिष के अनुसार मंगलवार के दिन कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिन्हें नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। साथ ही मंगल का अशुभ प्रभाव भी जिंदगी पर पड़ता है, क्योंकि मंगलवार को मंगल ग्रह का दिन होता है। आइए जानते हैं मंगलवार को ऐसे कौन से कार्य नहीं करने चाहिए जिसका असर आर्थिक स्थिति पर पड़ता हो। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगलवार के दिन उधार लेन देन नहीं करना चाहिए। मंगलवार के दिन धन का लेन देन अशुभ माना गया है। इस दिन कर्ज लेने से चुकाना मुश्किल हो जाता है और दिया गया धन वापस मिलना कठिन हो जाता है। मंगलवार के दिन भूल कर भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में मंगल को उग्र ग्रह बताया गया है। ऐसे में अगर आप मांस मदिरा का सेवन करेंगे तो आपकी उग्रता में वृद्धि होगी। इसका नकारात्मक प्रभाव आपके पारिवारिक और सामाजिक जीवन पर नजर आने लगता है। मंगलवार को लाल वस्त्र धारण करना चाहिए और दान भी लाल ही करना चाहिए। मंगलवार को काले वस्त्र नहीं पहनना चाहिए, इससे शनि का प्रभाव पड़ता है। शनि के साथ मंगल का संयोग बहुत ही ज्यादा अशुभ और कष्टकारी माना गया है। इससे मानसिक और शारीरिक कष्ट में वृद्धि होती है। अगर आप नया कार्य शुरू करने जा रही है तो मंगलवार के दिन आरंभ कर सकते हैं, लेकिन मंगलवार के दिन निवेश करना शुभ नहीं माना जाता। संभव हो सके तो नया निवेश मंगलवार की जगह बुधवार को करें। ऐसी मान्यता है कि मंगलवार से निवेश का आरंभ करने पर किसी कार्य से योजना सफल नहीं हो पाती या धन का नुकसान होता है। मंगलवार के दिन कर्ज की तरह धारदार सामान जैसे छुरी, कांटा, कैंची आदि ना तो खरीदे और ना दे। मंगल को ज्योतिष में रक्त और युद्ध का कारक माना गया है। धारदार चीजों की खरीदारी से परिवार में कलह बढ़ता है। मंगलवार के दिन बाल कटवाना या फिर शेविंग नहीं करवानी चाहिए। साथ ही नाखून काटने से बचना चाहिए। मान्यता है कि इसका असर आपके मस्तिष्क पर होता है। इससे धन और बुद्धि की हानि होती है। शास्त्रों के अनुसार मंगलवार को बाल कटवाने से आयु आठ महीने कम होती है। मंगलवार का दिन हनुमान जी की उपासना के लिए सर्वोत्तम माना जाता है।
और इस दिन देवालय में भक्तों का अंबार लगा होता है। बजरंग बली को प्रसन्न करने के लिए कोई मंत्र जाप करता है तो कोई चालीसा का पाठ करता नजर आता है, लेकिन मंगलवार को कुछ ऐसे काम और भी है दोस्तों जो नहीं आपको करने चाहिए। इन कामों को करने से बजरंग बली रुष्ट हो जाते हैं। मंगलवार के दिन सौंदर्य प्रसाधन यानी श्रृंगार का सामान खरीदने से माना जाता है कि वैवाहिक संबंधों में दरार आ जाती है। अगर इस दिन आप श्रृंगार का सामान खरीदते हैं तो बहुत ही ज्यादा अशुभ है। आपके लिए सोमवार को शुक्रवार को श्रृंगार का सामान खरीदना अच्छा माना जाता है। इस दिन खरीदे गए मेकअप के सामान में सौभाग्य में वृद्धि होती है। मंगलवार को दूध से बनी मिठाइयाँ जैसे बर्फी, रबड़ी कलाकार नहीं खरीदना चाहिए। दूध को चंद्रमा का कारक माना गया है। चंद्रमा और मंगल एक दूसरे के धुर विरोधी हैं, इसीलिए मंगल के दिन ना ही दूध से बनी चीजों का प्रयोग करना चाहिए और ना ही इन्हें दान करना चाहिए। मंगलवार के दिन बेसन या बूंदी से बना लड्डू खरीदे या घर पर बनाकर हनुमान जी को भोग लगाएं। हनुमान जी से अति प्रसन्न होते हैं। इस दिन मछली खरीदने और खाने वाले व्यक्ति का पैसा पानी की तरह बहकर खत्म हो जाता है। इस दिन किसी भी प्रकार का लोहे का सामान न खरीदे। स्टील के बर्तन और धार वाली चीजें जैसे नेल कटर, चाकू और कैंची इस दिन नहीं खरीदने चाहिए। उस दिन नया वाहन आदि खरीदना भी अशुभ माना जाता है। उत्तर पूर्व दिशा में जंग लगे हुए लोहे के सामान को कभी भी न रखें। इस दिन घर में हवन नहीं करना चाहिए और न ही इसके कोई सामग्री खरीदनी चाहिए। वैदिक ग्रंथों में मंगल का दिन सबसे शुभ और कल्याणकारी माना गया है। इसी दिन भक्तराज हनुमान अपने भक्तों की सुध लेते हैं। अगर आपको लग रहा है कि सफलता हाथ लगते लगते चूक जाती है और कहीं भी कामयाबी हासिल नहीं हो रही है तो मंगलवार को आप कुछ उपाय करें, आपको निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा और बंद किस्मत का ताला खुल जाएगा। मंगलवार के दिन तांत्रिक हनुमान यंत्र की स्थापना करने का बड़ा महत्व है। मंगलवार को अपने पूजन स्थल पर तांत्रिक हनुमान यंत्र की स्थापना करें और हर दिन इस यंत्र की पूजा करें। जल्द ही आपको इसका फल भी मिलेगा। दोस्तों, मंगलवार के दिन शाम के समय किसी हनुमान मंदिर में जाएं और एक सरसों के तेल का और एक शुद्ध देसी घी का दीपक जरूर लगाएं। इसके बाद वहीं बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी की कृपा पाने का ये एक अचूक उपाय है। मंगलवार के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद किसी पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाएं। इसके बाद पूर्व दिशा की ओर मुख करके तुलसी की माला से राम नाम का जप करें। कम से कम ग्यारह माला जप अवश्य करें। किसी भी मंगलवार को शाम के समय हनुमान जी को केवड़े का इत्र व गुलाब की माला चढ़ाएं। हनुमान जी को प्रसन्न करने का ये बहुत ही अचूक उपाय है। इस उपाय से हर मनोकामना पूरी हो जाती है। मंगलवार को पास ही स्थित हनुमान जी के किसी मंदिर में जाएं तो उन्हें सिंदूर व चमेली का तेल अर्पित करें और अपनी मनोकामना कहें। इससे हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और भक्त की हर मनोकामना पूरी कर देते हैं।
मंगलवार के दिन सुबह स्नान करने के बाद बड़ के पेड़ का एक पत्ता तोड़ें और इसे साफ स्वच्छ पानी से धो लें। अब इस पत्ते को कुछ देर हनुमान जी के सामने रखें। इसके बाद इस पर केसर से श्री राम लिखें। अब इस पत्ते को अपने पर्स में रख लें। साल भर आपका पर्स पैसों से भरा रहेगा। अगर आप शनि दोष से पीड़ित हैं तो इस दिन काली उड़द व कोयले की एक पोटली बनाएं। इसमें एक रुपया का सिक्का रखें। इसके बाद इस पोटली को अपने ऊपर से उसार कर किसी नदी में प्रवाहित कर दें और फिर किसी हनुमान मंदिर में जाकर राम नाम का जप करें। इससे शनि दोष का प्रभाव कम हो जाएगा। मंगलवार के दिन यदि आप उपवास करते हैं तो इस दिन किसी भी वजह से गुस्सा करने से बचें और इस दिन अपशब्दों को भी इस्तेमाल ना करें। कोशिश करें मंगलवार के दिन घर में शांति बनी रहे, क्योंकि ग्रहक्लेश से जीवन की प्रगति में बाधा उत्पन्न होती है। कहा जाता है कि मंगलवार के दिन अपने परिवार के सदस्यों या फिर किसी मित्र से विवाद नहीं करना चाहिए, उसे जीवन में अमंगल होने की आशंका होती है। मंगलवार के दिन नमक का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे सेहत पर बुरा असर पड़ता है। वैसे तो मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है। कहते हैं कि इस दिन भगवान गणेश की पूजा करना भी बहुत ही ज्यादा शुभ होता है। ये दिन कर्ज से मुक्ति के लिए सबसे उत्तम माना जाता है। मंगलवार का सीधा संबंध मंगल ग्रह से है। मंगल को ऊर्जा का कारक माना गया है। मंगलवार को राम मंदिर जरूर जाना चाहिए। हनुमान जी के दर्शन करने के साथ भगवान राम और माता सीता के दर्शन करना शुभ होता है। कहते हैं कि ऐसा करने से बजरंगबली मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। हनुमान जी के मंदिर में जाकर रामरक्षा स्तोत्र का पाठ करें तो आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। हनुमान जी आपकी सभी मनोकामनाएं जल्द से जल्द पूर्ण करते हैं। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए मंगलवार की शाम को हनुमान मंदिर जाना चाहिए और सरसों के तेल का और एक शुद्ध देसी घी का दीपक हनुमान चालीसा का पाठ करते हुए आप जरूर लगाएं। दोस्तों, मान्यता की ऐसा करने से हनुमान जी भक्त के बिगड़े काम बना देते हैं। मंगलवार के दिन पीपल की पूजा जरूर करें। इससे आपकी पुरानी से पुरानी मनोकामना भी जल्द से जल्द पूर्ण होगी और हनुमान जी भक्त को मालामाल कर देते हैं। यूं तो गाय को हर दिन रोटी खिलाना शुभ है, लेकिन मंगलवार के दिन लाल गाय को रोटी देना शुभ माना जाता है। मंगलवार को हनुमान मंदिर में नारियल रखना शुभ माना जाता है। कहते हैं ऐसा करने से मनोकामनाएं पूरी होती है। मंगलवार के दिन तांबा, केसर, कस्तूरी, गेहूं, लाल चंदन, लाल गुलाब, सिंदूर, शहद, लाल पुष्प, मसूर की दाल, लाल कनेर और लाल पत्थर आदि चीजों के दान और इस्तेमाल का विशेष महत्व है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी का धन्यवाद।